दोस्तों, अगर आप भी ग्लेन मैक्सवेल को एक ताबड़तोड़ बल्लेबाज मानते हैं तो हमारी इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। दोस्तों, आरसीबी और राजस्थान के बीच खेले गए जबरदस्त मुकाबले में आरसीबी के ताबड़तोड़ बल्लेबाज ग्लेन मैक्सवेल ने विस्फोटक अंदाज में बल्लेबाजी करते हुए राजस्थान की टीम की धज्जियां उड़ाकर रख दी और इस मुकाबले में टीम को एक शानदार जीत हासिल करा दी। दोस्तों, ग्लेन मैक्सवेल की इस ताबड़तोड़ बल्लेबाजी को देखकर तो आरसीबी के सभी प्रशंसकों के साथ साथ उनकी बीवी भी काफी ज्यादा खुश नजर आ रही थी। यहाँ तक कि मैक्सवेल की धर्मपत्नी Vini Raman ने मैक्सवेल की जमकर तारीफ करते हुए अपने बयान में कुछ ऐसा कह डाला है जिसको सुनने के बाद तो आप भी दंग रह जाएंगे। तो चलिए दोस्तों, बताते हैं आपको Vini Raman के इस बयान के बारे में, लेकिन उससे पहले आप सभी को क्या लगता है ग्लेन मैक्सवेल और विराट कोहली में से कौन बेहतरीन ताबड़तोड़ बल्लेबाज है? नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा। दोस्तों, उनतीस सितंबर को खेले गए आईपीएल के तिरालीसवें मुकाबले में बेंगलुरु की टीम ने जबरदस्त अंदाज में खेल का प्रदर्शन करते हुए राजस्थान की टीम पर एक बेहद ही शानदार फतेह हासिल कर ली। बता दें, इस मुकाबले में आरसीबी की ओर से गेंदबाजों ने बड़ी ही शानदार बल्लेबाजी का प्रदर्शन करते हुए राजस्थान के बल्लेबाजों की धज्जियां उड़ाकर रख दी। बता दें, इस मुकाबले में राजस्थान की ओर से इविन लुइस ने अंठावन रनों की शानदार पारी खेली। वहीं यशस्वी जायसवाल भी इकतीस रनों की पारी खेलकर सभी प्रशंसकों का दिल जीतने में कामयाब रहे, लेकिन इसके बाद एक भी बल्लेबाज कुछ खास प्रदर्शन करने में कामयाब नहीं रहे और एक सौ उनचास रनों पर पूरी की पूरी टीम सिमट गई। इसके बाद राजस्थान की टीम ने आरसीबी के सामने एक सौ पचास रनों का लक्ष्य रखा, जिसका पीछा करने उतरी आरसीबी की टीम ने ताबड़तोड़ अंदाज में बल्लेबाजी करते हुए इस लक्ष्य को बड़ी आसानी से हासिल कर लिया। बता दें, आरसीबी की ओर से विराट कोहली ने पच्चीस रनों का योगदान दिया, वहीं देवदत्त पडिक्कल ने बाईस रनों का योगदान दिया। इसके बाद के एस भरत और ग्लेन मैक्सवेल ने ताबड़तोड़ अंदाज में बल्लेबाजी करते हुए राजस्थान की टीम की धज्जियां उड़ाकर रख दी, जिसमें भरत ने चौवालीस रनों का योगदान दिया और ग्लेन मैक्सवेल अर्धशतकीय पारी खेलने में कामयाब रहे और इस आसान से लक्ष्य को सत्रह ओवर में ही हासिल कर लिया। दोस्तों, बता दें, ग्लेन मैक्सवेल की ताबड़तोड़ बल्लेबाजी को देखकर तो आरसीबी के सभी प्रशंसकों के साथ साथ उनकी बीवी Vini Raman भी काफी ज्यादा खुश नजर आई। यहां तक कि उन्होंने खुशी में आकर ग्लेन मैक्सवेल की तारीफ करते हुए अपने बयान में कुछ ऐसा कह डाला जिसको सुनकर तो आप भी दंग रह जाएंगे। बता दें, Vini Raman ने अपने पति की बल्लेबाजी पर काफी ज्यादा खुशी जाहिर की है। विनी ने कहा है कि मुझे खुशी इस बात की है कि ग्लेन मैक्सवेल अपनी टीम के लिए जीत का कारण बने। हमेशा से ही वो क्रिकेट के लिए काफी जागरूक रहे हैं और उनकी कोशिश यही रहती है कि वो हर मुकाबले में अपनी टीम को जीत दिलाएं। और आज जिस तरह से उन्होंने बल्लेबाजी की है वो अपने आप में काबिले तारीफ है, क्योंकि उन्होंने अपनी ताबड़तोड़ बल्लेबाजी से राजस्थान की टीम के गेंदबाजों की धज्जियां उड़ाकर रख दी और इस मुकाबले में आक्रामक अंदाज में बल्लेबाजी करते हुए सिर्फ तीस गेंदों में पचास रनों का आंकड़ा छू लिया, जिसकी वजह से आरसीबी की टीम को इस मुकाबले में एक बेहद ही शानदार जीत हासिल हुई। और मुझे खुशी है इस बात की कि मैं ग्लेन मैक्सवेल की पत्नी हूं। उन्होंने मुझे अपनी पत्नी होने पर गर्व महसूस कराया है। लेकिन दोस्तों, आप सभी ग्लेन मैक्सवेल की बीवी के इस बयान को दस में से कितने नंबर देना चाहेंगे, नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा। और ऐसी खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा।